Good morning. बचपन में अगर किसी बच्चे को किताबें पढ़ने के लिए बोलने, बोल दिया जाता है तो उनको काफ़ी घबराहट होती है। ऐसा सारे बच्चों में नहीं होता, कुछ बच्चों में होता है। उनको बोलने में भी सुविधा होती है और क्या लिखा है उसका उच्चारण करने में प्रॉब्लम होता है। जब उनको क्लास में बोला जाता है कि किताब रीडिंग करो तो उनको एक डर लगता है और एक अजीब सी घबराहट होती है और कुछ अगर गलत हो जाए तो आसपास के बच्चे या टीचर उसका मजाक उड़ाते हैं और ये डर इतना उनके मन में बैठ जाता है कि आगे चल के वो किताबों से नफ़रत करना करने लगते हैं और किताबें पढ़ना नहीं चाहते हैं। ऐसा बड़ों में भी होता है, अगर किताबें पढ़ने को बोल दिया जाए, रीडिंग करने को, तो उनको तो घबराहट होती है, किताब और लाइब्रेरी के नाम से चिढ़ हो जाती है। और कभी-कभी क्या होता है, कुछ लोगों में किसी किताब के प्रति उनके किताब में जो विचारें लिखी गई है उनके प्रति वो असहमत होते हैं और वो उन उन किताबों से काफ़ी चिढ़ होती है। जैसे चीन के सी हुआ ने कन्फ्यूशियस के विचारों से असहमत थे तो उनकी बहुत सारी किताबें जला दी थी। तो किताबों के प्रति नफ़रत और घृणा और डर के इसी भय को bibliophobia कहते हैं। Thank you for watching my video.